दोस्तों नमस्कार। हम लोग NCERT क्लास सिक्स बेसिक के बारे में डिस्कस कर रहे थे और इस प्रकार चार चैप्टर आपके कंप्लीट हो गए हैं। पांचवा चैप्टर आज आपका है पदार्थों का पृथक्करण। तो हम इस चैप्टर एक आपके एग्ज़ाम के लिए इम्पॉर्टेंट है, जैसे पहला चैप्टर बताए थे मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, वैसे ही आपका चैप्टर नंबर फाइव भी मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। यहाँ से आपके क्वेश्चन पूछ ही लिए जाते हैं, लेकिन उससे पहले आप वीडियो को पूरा देखिए और पूरा देखने के बाद अगर आपको पसंद आता है, आपको लगता है कि हमारे लिए बेनिफिट है, बेनिफिशियल है, बेनिफिशियल की स्थिति में आप इसको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को लाइक, शेयर व सब्सक्राइब करने के लिए, अगर आप खुद नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करिए और उसके बाद लोगों को शेयर कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसका फ़ायदा उठा सकें। आइए शुरू करते हैं चैप्टर पदार्थों का पृथक्करण। पदार्थों का पृथक्करण चैप्टर का नाम है। तो हम लोग इसमें समझेंगे कि पदार्थों, जब हम यहाँ समझेंगे मिश्रण से पदार्थों को अलग किया जाएगा तो उसी को पदार्थों का क्या कहा जाता, क्या कहा जाता, पृथक्करण कहा जाता है। तो यहाँ यही है कि मिक्सचर क्या है, यानी मिश्रण किसे कहेंगे, जब दो या दो से अधिक समांगी या विषमांगी या इसी को असमांगी पदार्थों को आपस में मिला दिया जाता है तो अगर समांगी मिलाया गया तो विलयन बन जाएगा और विषमांगी पदार्थों को मिला दिया गया तो उसी को क्या कहा जाता, उसी को मिश्रण कहा जाता है, उसी को मिश्रण कहा जाता। अब मिश्रण की बात करें तो इसमें आपका समांगी और विषमांगी दो प्रकार का मिश्रण होता है। तो एक आ, ध्यान दीजिएगा, समांगी मिश्रण का मतलब हुआ जैसे चीनी और चीनी और पानी, चीनी को पानी में घोल दिया जाए तो इससे जो तैयार विलयन होगा वो समांगी मिश्रण कहलाएगा। विषमांगी का मतलब क्या हुआ, जैसे अनाज हैं, अनाज में बहुत सारी अशुद्धियाँ, कंकड़, पत्थर, रेत, बालू, ये सब मिला दिया जाए तो उसी को विषमांगी या असमांगी मिश्रण के नाम से जाना जाता है। तो यहाँ आपको मिश्रण क्लियर हो गया होगा। तो हम यहाँ क्या करेंगे, जो मिश्रण हैं या वो चाहे विषमांगी हों या फिर समांगी हों, उसी को पृथक करने की विधियों के बारे में अध्ययन करने वाले हैं। तो यहाँ सबसे पहले कुछ एग्जाम्पल दे करके बताया गया जो डेली लाइफ में हम लोग करते हैं। पहला एग्जाम्पल देखो, यहाँ दिया गया है कि जब हम चाय की पत्तियों को चलनी या इसी को चाल नेत्र कहा जाता है या छलनी कहा जाता है, छलनी, छलनी से हम छानते हैं तो क्या पाते हैं कि हमारी चाय जो है, चाय के जो द्रव है, बूंद हैं, वो नीचे बैठ जाती हैं बर्तन में, जबकि चलनी जो होती है, छलनी होती है, उसमें चाय की पत्तियां इकट्ठा हो जाती। और इससे सभी लोग क्या हैं, परिचित हैं, यानी इसी छलनी और चाय के तो सभी लोग इसको जानते भी हैं, लेकिन ये पृथक्करण की कौन सी विधि है, हमें इसको आज यहाँ जानना है। दूसरा एग्जाम्पल यहाँ दे दिया गया, देखिएगा कि अनाज आप गेहूँ देखा होगा तो गेहूँ को जब हम काट के, यानी इसकी फसल होती है, फसल से कटाई करते हैं तो ये आपकी ये डंठल होती है और डंठल के बाद इसकी बालियाँ होती हैं, तो इनको हम क्या करते हैं, अलग करते हैं। यानी इसको क्या फिर थ्रेसर में, थ्रेसर में क्या होता है, डंठल से भूसा बन जाता, अनाज हमारा अलग हो जाता है। तो ये एक आपका ये तरीका हुआ, इसको हम समझेंगे कौन सी विधि के नाम से जाना जाता है। दूसरा, पीछे के चैप्टर में हमने कपास का एग्जाम्पल आपको लिया था और कपास को हमने बताया था इसमें काले काले बीज होते हैं, तो इनको हाथ से या फिर मशीनों के माध्यम से काले बीजों को क्या किया जाता है, पृथक किया जाता, उसको निकाला जाता है। इसी को हमने कहा था कपास ओटना कहा जाता है। तो अगला एग्जाम्पल आपने कपास ओटना का पीछे देखा था कि जो रेशों के बीजों को अलग करते हैं, कपास के रेशों से हम बीजों को क्या करते हैं, अलग करते हैं, इसी को क्या कहा जाता, कपास ओटना कहा जाता। तो इसको भी हम समझेंगे कि यहाँ कौन सी विधि के अंतर्गत रखा जाएगा। अगला आपने बहुत अच्छा एग्जाम्पल दे, <coughs> देखा होगा कि जो दूध होता है, दूध से जब दही बनाया जाता और उससे जो मक्खन निकाला जाता है तो क्या किया जाता है, देखो यहाँ आपका ये बना हुआ है, फिर से आपका दिखा देते हैं, ये आपका बना हुआ है, ये आपका, तो ये इसमें क्या किया जाता, पात्र पात्र में एक मथनी ली जाती है और मथनी के माध्यम से दूध को मथा जाता है, तो उससे होता क्या, मक्खन ऊपर आ जाता है, जबकि दूध का जो असु यानी नीचे होता, द्रव पानी होता, वो नीचे बैठ जाता। इस प्रकार हम क्या करते हैं, मक्खन यानी घी दूध से निकाल लेते। इसको भी हम समझेंगे कौन सी विधि के अंतर्गत इसमें रखा जाता है, रखा जाता है। आइए, तो ये दो तीन आपके एग्जाम्पल के थ्रू हमने बताने की ये कोशिश की है कि किस प्रकार हम इनको अलग करते। अब हम कुछ विधियों की बात करते हैं, जो एग्जाम्पल हमने लिया इसी को देखने की कोशिश करेंगे कि अगर मिश्रण है तो मिश्रण में दो या दो से अधिक पदार्थ मिले हुए हैं तो उनको हम कैसे पृथक करते हैं। तो पहला आपका है जो विधि है उसी को हस्त चयन कहा जाता। ये पारंपरिक विधि है। जैसे आपके आप चावल बनाते हो तो चावल बनाते समय आप उसमें क्या करते हो, कंकर पत्थर देखते हो, आपके छोटे मोटे अगर उसमें टुकड़े उपस्थित हैं तो उनको हाथ से बीनकर अलग कर देते हो। तो इसी को क्या कहा जाता, इसी को हस्त चयन। हस्त माने हाथ होता और चयन का मतलब उसको चुन चुन करके क्या कर देना, अलग कर देना, निकाल देना। यह विधि आपकी पारंपरिक है। शुरू से मानो जब से मानव की उत्पत्ति हुई और आपका अनाज को उगाना शुरू किया और अनाज को एक खाद्य पदार्थ के रूप में यानी उपयोग करना शुरू किया, तब से हम इस विधि को अपनाते चले आ रहे हैं। तो ये पारंपरिक विधि, लेकिन अब बहुत ज़्यादा अनाज है तो आप कैसे या दो या दो से अधिक पदार्थ आपस में मिले हुए हैं और बहुत ज़्यादा मात्रा में हमें उनको आ, हम हस्त चयन विधि के माध्यम से अलग नहीं कर सकते, पृथक नहीं कर सकते। तो इसके लिए आपने देखा होगा जो इमारतें बनती हैं तो हमें आप सबसे मौरंग मौरंग आपका अच्छा इसका एग्जाम्पल है, मौरंग को आप देखते हो तो मौरंग में क्या होता, उसमें यानी कई प्रकार के छोटे बड़े कंकड़ पत्थर होते हैं। तो चूँकि हमें सीमेंट और मसाला ये बनाना होता तो इसके लिए अब हमारे पास क्या होता, चलना होता है, बहुत बड़ा सा चलना होता, उसमें छिद्र होता। तो इसमें हम क्या करते हैं, इसमें मौरंग डालते हैं और डालने के बाद क्या उसके जो पतले टुकड़े होते हैं मौरंग के वो नीचे गिर जाते हैं, जबकि जो इसके बड़े खंड होते टुकड़े होते वो ऊपर यानी बाहर हो जाते हैं। तो इसको भी हम अलग कर लेते। ये भी आपका पारंपरिक तरीका है, पारंपरिक तरीका है। तो इसमें हम आ, दो पदार्थों को अलग करते हैं। तो आपका हस्त चयन बताए और दूसरा एग्जाम्पल यही मौरंग वाला बताए आपका, इनको भी आपका हस्त चयन के तरीका को ही हम मान सकते हैं। इसके अलावा गेहूँ, चावल, दाल, इनमें भी जो कंकड़ पत्थर, भूसा इत्यादि होता है, हम बीन बीन का अशुद्धियों को अलग कर देते हैं। इन सबको हस्त चयन की विधि के नाम से जाना जाता है, पृथक्करण की। तो ये पारंपरिक विधि है, पारंपरिक विधि है। दूसरा हम तरीका की बात करते हैं तो दूसरा तरीका है थ्रेसिंग। थ्रेसिंग, तो यहाँ हम थ्रेसिंग तरीका को हम समझने की कोशिश करेंगे। तो हमने क्या कहा कि मान लो एक गेहूँ है, गेहूँ की बाली है, ये आपका डंठल नीचे है, तो हम अगर इसको दो तरीके थे, गांव में पहले क्या होता था, यानी बैल होते थे, जानवर होते थे, उनके माध्यम से इसकी क्या की जाती थी, इसकी मराई की जाती थी। मराई का मतलब हुआ पहले इसको ऐसे डाल करके इसमें आपका चारों तरफ यानी ये आपका फसल काट के इकट्ठा चारों तरफ डाल दिया जाता था और इसके बाद इसी पर बैलों का हाँका जाता था। तो ये क्या होता था, धीरे धीरे इसकी आपकी जो नरई होती थी और लांक होती थी और साथ बाली आपस में क्या एक भूसा बन जाते थे और फिर उसको क्या किया जाता था, यानी ओसा लिया जाता था। इससे क्या होता था कि जो आपका भूसा हल्का होता था वो अलग हो जाता था और अनाज अलग हो जाता था। लेकिन ये भी पारंपरिक शुरू में विधि थी। फिर हमने थ्रेसर आया, तो थ्रेसर में होता क्या है, तो थ्रेसर में किया क्या जाता, ये यानी खलिहानों में गेहूं व चावल की सूखी जो डंडियां होती हैं, सूखी डंडियों के गट्ठर क्या किए जाते, यानी ये थ्रेसर में आपने इसको ट्रैक्टर ये आपका मशीन जरूर थ्रेसर वाली देखी होगी, लांक को इसमें डालते हैं और डालने के बाद भूसा अलग कर दिया जाता और अनाज चलना नीचे लगा होता और चल चल के अनाज अलग गिरता रहता है। तो इसी को क्या कहा जाता, थ्रेसर कहा जाता है, इसी को थ्रेसर कहा जाता है। अगला आपका तरीका की हम बात कर लेते हैं। तो अब आपका जैसे पहला एग्जाम्पल हमने बताया था या थ्रेसर ही बताएं, तो कई बार क्या होता है, बहुत सारा जो मान लो गेहूं है तो गेहूं के साथ फिर क्या आ जाता है, भूसा आ जाता।
भूसा आ जाता है। अब समस्या है कि भूसे को कैसे अलग किया जाए, तो आप देखते हो हवा चलती रहती है या पंखा के माध्यम से क्या करते हैं, इसको ओसाते हैं। ओसाते का मतलब क्या हुआ, इसी को ओसाना, ये आपका गांव की भाषा है, इसको अगर हम एक विज्ञान की भाषा कहें तो इसको निष्पावन कहा जाता है। क्या कहा जाता, निष्पावन कहा जाता। निष्पावन का मतलब हवा के झोंकों के माध्यम से जब हम भूसा को अलग कर देते हैं, अनाज को अलग कर देते हैं, तो इसी को क्या कहा जाता, इसी को निष्पावन कहा जाता है। इसी को क्या कहा जाता, निष्पावन कहा जाता है। तो ये निष्पावन आपको अब समझ में बिल्कुल आ गया होगा। तो इसमें जो वायु के द्वारा जो आपका हल्का पदार्थ होता है वो दूर चला जाता, जबकि अनाज क्या होता है वो इकट्ठा ढेर के रूप में लगता रहता। तो ऐसी विधि को क्या कहते हैं, या इसी विधि को निष्पावन कहते हैं। और निष्पावन का प्रयोग आप अगर गेहूं कट के आया है तो गेहूं में भूसा है, तो इसको निष्पावन की विधि के माध्यम से हम भूसे को अलग कर सकते हैं और अनाज प्राप्त कर सकते हैं, कर सकते हैं। अगला हम जान लेते हैं, अगली जो विधि है वो उसी विधि को चालन कहा जाता। चालन या चलनी, चलनी जो आपकी, जैसे आपने रोटी बनाते हो, चपाती बनाते हो, तो चपाती बनाते समय आप क्या करते हो, आटा को चालते हो। तो आटा चालते क्या हो, जब आटा को चलनी में रखते हो, चालते हो, तो चूँ चूँकि चोकर जो होता है उसके जो पार्टिकल होते हैं वो साइज उनका लार्ज होता है, बड़े आकार के होते हैं, तो आपका चोकर ऊपर रह जाता, जबकि जो आटा होता है उसके महीन पार्टिकल होते, महीन कण होते, वो नीचे बैठ जाते हैं। तो इसी विधि को क्या कहा जाता, चालन कहा जाता है। तो आटा तथा उसमें उपस्थित कंकड़ पत्थर अशुद्धियों को हम इसके माध्यम से अलग कर सकते हैं, कर सकते हैं। तो इसी को क्या कहा जाता है, चालन कहा जाता है। इसी प्रकार कोयला, कोयला और मौरंग आपने देखा होगा, चलना, ये तो छोटा चलनी हो गई, एक चलना होता है तो लार्ज साइज का होता। तो आपका ये एग्जाम्पल यहाँ आपको दिखाया गया। यहाँ पे आइए, ये आपका आदमी देखो कोयला को चाल रहा या सीमेंट आपका मौरंग है या, तो उसको भी इसी चलने पे यहाँ डाला जाता और नीचे इसके जो महीन पार्टिकल होते, कर होते और नीचे गिरते रहते, जबकि इसके जो बड़े आकार के पार्टिकल होते हैं वो ऊपर आपके रह जाते। इस प्रकार हमें इसी को क्या कहा जाता, इसी को चालन कहा जाता है, चालन कहा जाता है। तो ये आपको समझ में अब तक आ गया होगा। अगला हम समझ लेते हैं अगला। तो अभी तक हमने तरीका क्या क्या समझा, हमने पहला तरीका आपको बताए हस्तचयन के माध्यम से, दूसरा तरीका हमने क्या बताया, निष्पावन के माध्यम से हम अलग कर सकते हैं, तीसरा हमने क्या बताया, चालन के माध्यम से हम अलग कर सकते हैं, चालन के माध्यम से अलग कर सकते हो। प्रत्येक का एग्जाम्पल आपको समझाए। अब अगला तरीका हम देखते हैं जहां क्वेश्चन आपके पूछे जाते हैं। अगला तरीका जो है इसी को अवसादन कहा जाता है।
अवसादन और साथ में इसी के साथ हम निस्तारण दोनों को एक साथ समझ लेते हैं। निस्तारण, अवसादन व निस्तारण क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाएगा। अभी जो बताए ये पारंपरिक तरीका था, वहाँ से क्वेश्चन नहीं पूछा जाता। क्वेश्चन अवसादन, निस्तारण या इसके आगे आएगा, वहाँ से क्वेश्चन पूछा जाया जाएगा। तो इसमें किया क्या जाता है, जैसे मिश्रण है तो हमने एग्जाम्पल आपको इसी में आपको लेके बताते हैं। आपने क्या किया, गंदला पानी, गंदला पानी देखा होगा, या आपने मिट्टी लिया और मिट्टी को क्या कर दिया, जल में मिलाया। मान लो ये पात्र है, जल में मिलाया और कस के हिला दिया। हिला दिया तो हिलाने के बाद हुआ क्या कि इसी में गंदला पानी हो गया। गंदला पानी हो गया तो ये पानी अब क्या हो गया, अशुद्ध हो गया। अगर आपको इसको शुद्ध करना है तो किया क्या जाएगा, इसमें कंकड़ पत्थर और सब चीज़ें थी, अशुद्धियाँ थी, तो कुछ समय के लिए इसको शांत रख दिया जाएगा। तो शांत जब इसको रखा जाएगा तो इसके जो आपके आपका गिट्टी, मोरंग और कंकड़ पत्थर अशुद्धियाँ थी, तो कुछ समय बाद ये नीचे तली में बैठ जाएंगे। क्या किए जाएंगे, नीचे तली में बैठ जाएंगे और ऊपर आपका जल आ जाएगा। और जल को फिर क्या कर, समझो, अभी जो नीचे बैठ गया है भारी पदार्थ अशुद्धियाँ, इन्हीं को नीचे बैठने की प्रक्रिया ही आपकी क्या कहलाती है, अवसादन कहलाती है। अवसादन कहलाती है। जो नीचे बैठ गए हैं भारी अशुद्धियाँ, भारी पदार्थ, इसी को अवसादन कहा जाता है। इसी को क्या कहा जाता, अवसादन कहा जाता। दूसरा, जब जल ऊपर हल्का ये शुद्ध होकर के आपका गंदला जल था जो अशुद्धियाँ नीचे बैठ गए, तो इसी को जल को हम ऊपर वाला जो जल आ गया है इसको अलग कर ले। तो जब इसको हम अलग कर लेते हैं तो इसी को क्या कहा जाता, इसी को निस्तारण कहा जाता है। इसी को निस्तारण कहा जाता। अब ऐसे पदार्थ जिनमें इस प्रकार की अशुद्धियाँ मिली होती हैं उसको इसी के यानी इसी विधि के माध्यम से हम क्या करते हैं, यानी अलग कर लेते हैं। अलग कर लेते हैं। तो यहाँ देखो लिखा भी है कि मिश्रण में जल मिलाने पर भारी अवयवों के अवयव जो कंपोनेंट होंगे, अशुद्धियाँ होंगी, तो मिश्रण में जल मिलाने पर जो भी मिश्रण था तो मिश्रण में जल मिलाने पर भारी अवयवों के नीचे तली में बैठ जाने की पराक्रम को अवसादन कहा जाता। और फिर अवसादित मिश्रण को बिना हिलाए, यानी जो आपका शांत रख दिए थे, जल को मिट्टी सहित यानी उरेलने की क्रिया, जो ऊपर वाला आपका जल था ऊपर वाला, तो जल मिट्टी सहित उरेलने की क्रिया को क्या कहा जाता है, निस्तारण कहा जाता है। क्यों, जल में जो पदार्थ घुलने लायक है वो घुल ही जाएगा, तो उसको हम क्या कर देते हैं, अलग कर देते हैं। तो इसी को क्या कहा जाता, निस्तारण कहा जाता है। इसी को क्या कहा जाता, इसी को निस्तारण कहा जाता है।
यही सिद्धांत ऐसे द्रवों के मिश्रण को पृथक करने में भी उपयोग में लाया जाता है जो आपस में मिश्रित नहीं होते। अवसादन और निस्तारण की विधि आपको बिल्कुल ध्यान में रखना है। यानी किन, अब प्रश्न यही है कि अवसादन और निस्तारण की विधि से हम किन पदार्थों को पृथक कर सकते हैं। तो ध्यान दीजिएगा, ऐसे दो या दो से अधिक पदार्थ का मिश्रण बनाया जाए जो आपस में मिश्रित नहीं होते। आपस में मिश्रित मतलब आपस में घुलते नहीं है। अगर घुल गए तो ये विधि कारगर नहीं हो सकती। जैसे आपका, आप कहोगे इसमें जैसे आपका ये कौन से आपकी विधि, जैसे तेल और पानी, तेल और जल को आपस में इसी विधि से हम अलग कर सकते। मान लो तेल था वो पानी में मिल गया तो हम इस विधि के माध्यम से इसको अलग कर सकते हैं। होगा क्या, ध्यान से समझिएगा, जो तेल होता है वो आपका क्या होता है, हल्का होता है, तो वो क्या हो जाएगा, वो दो परतों में बट जाएगा। मान लो आपका ये, आपका ध्यान से समझिएगा, ये आपका ये पात्र है, तो इसकी दो परतें बन जाएंगी, एक पानी वाली परत बन जाएगी, एक ऊपर आपका क्या हो जाएगा, तेल। तेल पानी से हल्का होता है क्योंकि पानी का घनत्व तो अधिक होता है, तो नीचे बैठेगा और ऊपर एक परत बन जाएगी तेल वाली, और फिर आपका जो नीचे आपका पानी बैठ गया, जो नीचे पदार्थ बैठेगा उसको अवसादन कहा जाएगा, और ऊपर एक परत जहाँ से बनेगी ऊपर तेल होगा, तो इसको हम उरेल लेंगे, अलग कर लेंगे, तो इसी को क्या कहा जाएगा, निस्तारण कहा जाएगा, निस्तारण कहा जाएगा। यानी आप एक चीज़ और समझिएगा कि अवसादन निस्तारण एक साथ घटनाएं होती हैं, अलग-अलग नहीं होती, तो इसी को निस्तारण व अवसादन कहा जाता है। तो कोई, कोई भी ऐसे दो या दो से अधिक मिश्रित पदार्थ जो आपस में क्या घुलित नहीं होते हैं, आपस में घुलते नहीं हैं, उनको क्या किया जाता, इस तरीके या विधि का प्रयोग करके आपका अलग कर लिया जाता। अब आपके सामने कोई भी एग्जाम्पल दिया जाए तो आपका ये कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ है, तो आप देखिए कि आपस में वो मिश्रित हो रहे हैं, आपस में विलय तो नहीं है। आप कहोगे इस तरीका से क्या हम चाय, <coughs> चाय या कहें शरबत, शरबत से चीनी को हम अलग कर सकते हैं, तो निस्तारण व अवसादन विधि शरबत से चीनी को अलग करने के लिए प्रयुक्त नहीं की जा सकती। या हम कहें पानी में अगर नमक को हम घोल ही दिए हैं तो क्या वहाँ ये कारगर विधि होगी? इसका जवाब है यहाँ पर भी ये कारगर विधि नहीं होगी। हमने पहले भी बता दिया, इस विधि का प्रयोग वहाँ किया जाता जहाँ पर दो या दो से अधिक पदार्थ क्या होते हैं, आपस में घुलित नहीं होते, घुलते नहीं हैं आपस में। अगर घुल जाएंगे, पानी में घुल जाएंगे, तो ये विधि कारगर नहीं होगी, कारगर नहीं होगी। तो कौन सी विधि कारगर होगी, तो इसी पे जरा अगला दूसरा विचार करते हैं। लेकिन जब हम इस विधि से मान लो निस्तारण से जो आपने पदार्थ अलग किया, तो हम चाय का ही एग्जाम्पल ले लिए हैं। चाय मान लो आपने छाना था, छानना आपके पास छानने वाली नहीं थी, ऐसे आपने क्या किया, इस अवसादन और निस्तारण विधि का प्रयोग किया। तो चाय में आपने बनाया तो चाय के जो छोटे-छोटे पार्टिकल थे भारी थे और नीचे बैठ गए, और नीचे बैठ गए तो इसी को हमने क्या कहा, भी नाम दिया अवसादन। क्या नाम दिया? अवसादन। लेकिन ऊपर आपका चाय आ गई तो चाय को हमने उरेल करके दूसरे बर्तन में अलग कर लिया। लेकिन आप देखोगे कुछ ना कुछ दो चार यानी चाय की पत्तियाँ क्या होंगी, ये जो चाय आपने अलग किया उसमें भी आपको दिखाई दे, दे देंगी। चाहे जितनी सावधानी से आप इसको अलग कीजिए, यानी पूरी तरीके से ये कभी नहीं पाओगे कि इसमें एक भी चाय की पत्ती ना आ पाए। तो प्रश्न इसका आ, प्रश्न ये उत्पन्न होता है कि ये जो चाय आ गई है, क्या ऐसा कोई हमारे पास तकनीक या विधि है जिससे इसको भी हम अलग कर सकें? तो इसी का अगला जो तरीका है उसी को निस्यंदन या फिल्ट्रेशन कहा जाता है। फिल्टर, हमारा शरीर भी आपका रक्त हमारे अंदर आप देखते हो, हमारा जो लंग्स फेफड़ा होता हमारे रक्त को लंग क्या करता, लंग्स ये फिल्टर करता है, निस्यंदन करता है। तो अगला जो तरीका है उसी को क्या कहा जाता, उसी को निस्यंदन या फिल्ट्रेशन कहा जाता। क्या कहा जाता? फिल्ट्रेशन कहा जाता है, फिल्ट्रेशन या निस्यंदन कहा जाता। तो आपका एग्जाम्पल आपको बताए, चाय जो छाना जाता है, फिल्टर किया जाता है, तो इसमें आपका क्या होता है, जैसे आपका बारीक आपका मौरंग थी या आपका कह सकते हो कि मिट्टी थी, गंदला पानी था, घुला हुआ था, तो हम क्या करेंगे, फिल्टर कर देंगे। तो फिल्टर करने पर क्या होगा, तो फिल्टर विधि में क्या होगा, ये छोटे-छोटे इसमें छिद्र होते हैं, बिल्कुल छोटे-छोटे चाय छानने के आप देखते हो हैं, तो इसके नीचे आपका क्या होगा, इसमें <coughs> सॉरी इसमें आप क्या करोगे, इसमें आपका जब चाय डालोगे तो चाय तो इसी में आपका छिद्रों में अटक जाएगी और नीचे आपका चाय बिल्कुल एक भी आपका इतने महीन आपके इसके छिद्र होते कि नीचे चाय की पत्ती नहीं जा पाती, फिल्टर हो जाती है। तो इसी को क्या कहा जाता, निस्यंदन के नाम से जाना जाता है। तो ये अगला तरीका हो गया निस्यंदन का। क्या अगला तरीका हो गया निस्यंदन का। तो निस्यंदन के माध्यम से भी हम क्या कर सकते, अलग कर सकते हैं। जैसे गंदला पानी है तो गंदला पानी को इसी के माध्यम से अलग किया जा सकता है। अगला आपने सबसे अच्छा एग्जाम्पल इसमें NCERT में दिया गया है, यानी फिल्टर का। आपको जानकर आश्चर्य होगा, आप घरों में जो पनीर बनाते हैं, पनीर भी, पनीर बनाने में जो विधि अपनाते हैं असल में कुछ नहीं होती, वो आपकी क्या होती है, फिल्टर विधि होती है।
फ़िल्टर विधि होती है। आप करते क्या है पनीर बनाने समय? जो घर में पनीर बनाए होंगे उनको इसके बारे में क्या होगा, पता होगा। तो ये पनीर जो घर में बनाई जाती है वो इसी तरीके से। और दूसरी बात, फ़िल्टर के तरीके से आप देखते हो, सबसे आ, आप देखिए, आप जूस पीने दुकान पे जाते हैं तो पहले जूस तैयार करता है और फिर आपको छान के देता है छाननी के माध्यम से। तो असल में वो फ़िल्टर कर रहा होता है कि इसमें किसी प्रकार की जो अन्य पार्ट अशुद्धियाँ आ गई वो अलग हो जाए, फिर आपको आपका जूस क्या कर देता है, आपको दे देता है। तो आप आपका फलों व सब्जियों का जो रस पीने से पहले बीजों व उसके जो ठोस पार्ट के लिए उनको अलग किया जाता, वो भी कौन सी तरीका वहाँ पर अपनाया जाता, वहाँ पर भी फिल्ट्रेशन विधि अपनाई जाती है। तो आपको अब ये क्लियर हो गया होगा। अगला हमने अभी बताया पनीर जो घर में बनाई जाती है वो फिल्टर यानी निस्यंदन विधि का उपयोग करते हुए बनाई जाती है। किस तरीके का? निस्यंदन विधि का उपयोग करते हुए बनाई जाती। तो यही एग्जाम्पल अगर आपको पूछ लिया गया तो आप NCERT नहीं रीड करोगे तो क्वेश्चन क्या होगा, गलत हो जाएगा। तो पनीर बनाने के लिए हम करते क्या हैं, पनीर बनाने में क्या करते हैं, पनीर बनाने के लिए दूध को उबालते हैं। क्या किए, अगर आपको घर में पनीर बनाना है तो दूध लिए और दूध को क्या कर दीजिए, उबाल कर उबाल दीजिए। दूध उबालने के बाद फिर इसमें आप देखते हो नींबू का रस मिलाया जाता है। किसका रस मिलाया जाता है? नींबू का रस मिलाया जाता है। तो नींबू का रस ये मिलाने से इसका होता क्या है, तो नींबू का रस मिलाने पर दूध फट जाता है। दूध फटने का जो, क्योंकि ये खट्टा होता है, दूध को यानी फटने के बाद क्या हुआ तो इसके यानी आपका पानी इसका अलग हो जाता है और जो इसमें आपका बचा था यानी इसके छोटे छोटे इसके क्या होते हैं ठोस टुकड़ों में आपका दूध का जो आ, ये सॉलिड फॉर्म में आ जाता है, लिक्विड से सॉलिड फॉर्म। और फिर उसको आपने क्या किया, आ, आप कोई आप कपड़ा लेते हैं और कपड़ा लेने के बाद उसको क्या करते हैं, कपड़े या छन्नी से फिल्टर कर देते हैं, दाब दाब के उसका जो पानी होता है वो आपको अलग कर देते हैं और इस प्रकार आपके घर में पनीर बनकर तैयार हो जाती है। आप घर की पनीर बना के खाना चाहते हैं तो इस तरीक़ों को अपनाइए और इसके माध्यम से अपने घर में पनीर बनाइए। तो ये आपका पारंपरिक तरीका है, तो ये भी फिल्टर फिल्ट्रेशन यहाँ कॉन्सेप्ट भी काम करता है। अगला जो तरीका है, हमने आप अगला, अगला एग्जाम्पल आपको दिए थे। अगर, अगर हमने कहा कि नमक की हल्का बारूद, बारूद करें, बुरादा लिया गया और <coughs> पिसा हुए बुरादा नमक का किसके साथ मिला दिया गया, जल के साथ। तो ये विधि क्या हमने अभी तक विधि बताई, चूँकि वो पानी में घुल गया, घुलित हो गया, तो हमने पहले ही बता दिया था ऐसे पदार्थ जो आपस में घुलित हो जाएंगे उसको इस तरीके से अलग नहीं किया जा सकता है। तो प्रश्न है, अगर नमक पानी में घुलित हो गया तो आपका उन नमक को हम कैसे अलग कर सकते हैं, तो उसके लिए हम तरीका जो अपनाते हैं, या चीनी को पानी में घोल ही दिए तो उसके लिए क्या, कौन सा तरीका अपनाया जाता, तो उसके लिए जो तरीका अपनाया जाता है उसी को क्या कहा जाता, वाष्पन कहा जाता है।
वाष्पन कहा जाता <coughs> सॉरी वाष्पन के माध्यम से क्या किया करते हैं, यानी इसको अलग करते हैं। तो ये होता क्या वाष्पन, पहले हम ये समझ लेते हैं। तो यहाँ लिखा भी है, जल को उसके वाष्प में परिवर्तित करने की प्रक्रिया वाष्पन कहलाती है। जल को उसके वाष्प में बदल देना, मान लो ये जल था तो जल को आप क्या कर सकते हो, वाष्प में बदल दो, वाष्प बन गया तो वाष्प में बदलने की प्रक्रिया को ही क्या कहा जाता, वाष्पन कहा जाता। आप देखते हो झील, तालाब, महासागर, और इनमें क्या होता है, जल नदियों के पानी में अपने आप जल क्या होता, वाष्पीकृत होता रहता, वाष्पीकरण होता रहता, क्योंकि आपका सूर्य के प्रकाश से यानी इसमें तो टेम्परेचर आता और टेम्परेचर के बाद फिर क्या होता है, ये वाष्प में परिवर्तित रहता, होता रहता, ये सतत प्रक्रिया चलती रहती है। समुद्र से जो नमक प्राप्त किया जाता, ये नमक इसी प्रकार प्राप्त किया जाता है। होता क्या है, आप गड्ढों में नमक जो आ, समुद्र का पानी होता है, खारा अत्यधिक होता, तो ये गड्ढों में पानी भर दिया जाता, फिर सूर्य का प्रकाश इसमें आपतित होता रहता है, तो इसमें जल क्या होगा, वाष्प बन के, यानी वाष्प बन बन के उड़ता रहता है, यानी ये धीरे धीरे यानी क्या होगा, ये उड़ता रहेगा, वाष्पीकृत होता रहेगा, और एक समय आएगा सारा का सारा पानी वाष्पीकरण हो जाएगा और इसमें आपका सॉलिड फॉर्म में आपका क्या इकट्ठा हो जाएगा, यानी नमक इकट्ठा हो जाता। और इसी को फिर हम क्या करते हैं, शोधन के माध्यम से जो आपका नमक है उसमें अन्य पदार्थों को आयोडीन इत्यादि जो कमी होती है उनको मिला करके शुद्ध कर लेते हैं, तो उसी से हमारा अगला कौन सा नमक प्राप्त हो जाता, साधारण, साधारण नमक आपका प्राप्त हो कर लेते हैं। तो साधारण नमक इस प्रकार हम प्राप्त कर लेते हैं। ये तरीका आपको, ये देखो समुद्र जल से नमक प्राप्त करना, तो आपके एग्जाम में क्वेश्चन क्या पूछेगा, आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाएगा समुद्र के जल से नमक प्राप्त करने, नमक को किन विधियों से प्राप्त कर सकते हैं या नमक प्राप्त करने की विधि कहलाती है। <coughs> सॉरी, पहला ऑप्शन दे देगा वाष्पन, दूसरा ऑप्शन दे देगा निस्सादन, निस्संदन, चौथा ऑप्शन दे देगा अवसादन। अच्छा, तो इस प्रकार आपका सही ऑप्शन बताना होगा। तो यही विधि आपकी क्या कहलाती है, वाष्पन कहलाती है, वाष्पन कहलाती है। फिर दूसरी विधि आपका है संघनन। संघनन का मतलब हुआ कि जो वाष्प यानी आपका पास द्रव या गैस था, समझिएगा गैस जो थी वाष्प बनी थी पानी, तो ये आपका जो गैस फॉर्म में था ये जल की बूंदों में फिर से जो प्राप्त हो जाती है, तो इसी को क्या कहा जाता, इसी को संघनन कहा जाता, इसी को संघनन कहा जाता है, इसी को संघनन कहा जाता है। तो संघनन क्या है, यानी जल के ठंडा होने पर क्या होता है, मान लो गैस है, जल की जल वाष्पीकृत हुआ था तो धीरे धीरे वो ठंडा होगा और ठंडा होने के बाद फिर से क्या होगा, जल की बूंदों में बदल जाएगा। तो उसी प्रक्रिया को क्या कहा जाता, उसी प्रक्रिया को संघनन कहा जाता है। और सबसे लास्ट इस चैप्टर में है आपका <coughs> जैसे इस चैप्टर में एक और बात किया गया, जैसे आपके पास मान लो एक लीटर पानी है, है एक लीटर पानी, आपने चीनी इसमें पहले सौ ग्राम घोल दिया, घुल गई कोई बात नहीं, अगला सौ ग्राम फिर चीनी लिया घोल दिया, फिर आपका सौ ग्राम लिया घोल दिया, तो क्या आप बताओ चीनी इसमें मिलाते जाओगे घुलती जाएगी घुलती जाएगी, तो क्या इसमें अन यानी अनलिमिटेड जिसकी कोई सीमा ना हो, यानी अब बिना जितनी चाहो उतनी चीनी क्या इसमें घोल सकते हो? उत्तर है नहीं घोल सकते। एक लिमिट आएगी, सीमा आएगी कि चीनी इसमें घुलना बंद हो जाएगी, और जिस लिमिट पे चीनी इसमें पानी एक लीटर पानी में घुलना बंद हो जाए और अधिक मात्रा में चीनी इसमें ना घोला जा सके, तो इससे चीनी घुलने के बाद वो आ, जिस लिमिट पे आप बंद हुई थी और जो आपका ये घोल प्राप्त हो गया, इसी घोल को क्या कहा जाता? इसी घोल को संतृप्त विलयन कहा जाता। क्या कहा जाता? संतृप्त विलयन कहा जाता है। तो संतृप्त विलयन अब आपको समझ में आ गया होगा, यानी कि जब जल में अगर कोई पदार्थ घोला जाता है तो और अधिक मात्रा में नहीं घुलता, तब या वह विलयन संतृप्त विलयन या सैचुरेटेड सॉल्यूशन कहलाता है। इसी को संतृप्त विलयन कहा जाता है। संतृप्त विलयन कहा जाता, तो ध्यान रखिएगा। तो संतृप्त और आपका असंतृप्त ही आपके काफ़ी पीछे चर्चा में बीच बीच में इसमें आएंगे। तो अभी तक हमने क्या किया, अभी तक इस चैप्टर में हमने बताया था मंथन के बारे में समझा, मथा यानी मंथन का मतलब हमने दूध से जो दही प्राप्त की थी मथनी के माध्यम से प्राप्त किया था, तो उसी को मंथन कहा गया। तो मंथन समझा, संघनन समझा, निस्तारण समझा समझा, वाष्पन समझा, निस्यंदन समझ लिए हैं, हस्तचयन समझ लिए हैं, संतृप्त विलयन समझ लिए हैं, अवसादन को समझ लिए हैं, चालन को समझ लिए हैं, विलयन को समझ लिए हैं, थ्रेसिंग को समझ लिए हैं, निष्पामन को समझ लिए हैं। तो इन सभी को हम इस चैप्टर में समझ चुके हैं। तो इस प्रकार ये चैप्टर आपका अच्छे तरीके से समाप्त होता है। और अभी ये अभी रिपीट होगा, हम नौ दस तक जब NCERT में जाएंगे तो बेसिक चीज़ें ये समझे रहेंगे, तो वहाँ एडवांस लेवल पे अभी इसके अंदर प्रभाजी आसवन ये सब आएगा। अभी जितना NCERT में मेरा आपका टारगेट भी यही है कि पहले बेसिक आपको बताया जाए, फिर धीरे धीरे आपको एडवांस की तरफ ले जाया जाए। तो अगला चैप्टर छोटा है तो इसको भी आज ही हम निपटा देते हैं। और इस चैप्टर का नाम है हमारे चारों ओर के परिवर्तन। हमारे चारों ओर के परिवर्तन। तो हमारे चारों ओर परिवर्तन किस प्रकार, दो प्रकार के ही परिवर्तन होते हैं। पूरे चैप्टर का सार यही है, इसमें बहुत लंबा चैप्टर नहीं, बहुत छोटा चैप्टर है। तो हमारे जो हाँ चारों ओर देखते हैं उसमें दो ही प्रकार के परिवर्तन होते हैं, एक को भौतिक परिवर्तन कहा जाता और दूसरे को क्या कहा जाता है, रासायनिक परिवर्तन। एक को भौतिक परिवर्तन कहा जाता और दूसरे को क्या कहा जाता है, रासायनिक परिवर्तन कहा जाता। ध्यान से दोनों को एग्जाम्पल से हम समझते हैं। तो एग्जाम्पल आपको इसमें भौतिक परिवर्तन और रासायनिक परिवर्तन दोनों लेते हैं। हमने क्या कहा, आपके पास गेहूँ था, गेहूँ से आपने क्या बना दिया, तो गेहूँ से आपने क्या बना दिया, यानी आटा बना दिया। आटे से फिर आपने क्या बना दिया, चपाती या रोटी बना दी। तो आपने परिवर्तन किया, गेहूँ को पीसा तो आटा बन गया, आटे से फिर आपने रोटी बना दी। अब हम आपसे कह रहे हैं कि रोटी से क्या गेहूँ फिर से आप प्राप्त कर सकते हो? अगर प्राप्त कर सकते हो तो अब ये आपका क्या होगा, भौतिक परिवर्तन होगा। अगर नहीं प्राप्त कर सकते हो तो इसी को रासायनिक परिवर्तन कहा जाता। तो दो चीज़ें होती हैं, एक अभिकारक होता, दूसरा उत्पाद होता। तो जो अभिकारक लिया गया था, अगर उससे उत्पाद जो आप बनाए हो, ये अभिकारक यहाँ गेहूँ होगा और गेहूँ से आपने रोटी प्राप्त कर दी तो ये आपका उत्पाद रोटी हो गया। तो यानी इसमें आपने क्या किया, अभिकारक से उत्पाद को तो प्राप्त कर लिया, लेकिन क्या उत्पाद से फिर से अभिकारक को प्राप्त कर सकते हो? अगर नहीं प्राप्त कर सकते हो तो ये रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण होगा, भौतिक परिवर्तन का नहीं। तो आपका कुछ हमारे परिवर्तन समाज यानी हमारे चारों ओर ऐसे होते हैं जो इस रासायनिक परिवर्तन होते। दूसरा एग्जाम्पल हमने क्या लिया, हमारे पास क्या था, पानी था, पानी से हमने क्या बना दिया, यानी बर्फ़ बना दी, इसको जमा किया, यानी जमा का मतलब हुआ इसका संघनन किया और संघनन के बाद ठंडा किया तो यानी माइनस टेम्परेचर पर पहुँचे और ये बर्फ़ बन गई, बर्फ़ बन गई। अब यहाँ समझिए, क्या इस पानी से आपने द्रव लिक्विड से आपने बर्फ़ ठोस फॉर्म में बना दिया तो क्या बर्फ़ से पुनः पानी को आप नहीं प्राप्त कर सकते हो? पुनः पानी को नहीं प्राप्त कर सकते हो तो इसका है कि बिल्कुल प्राप्त कर सकते हो, यानी बर्फ़ से आप इसको लिक्विड द्रव फॉर्म में बिल्कुल आ सकते हो। तो इसी को क्या कहा जाता, इसी को भौतिक परिवर्तन कहा जाता है, भौतिक परिवर्तन कहा जाता है। तो यहाँ इस चैप्टर में आपका इन्हीं दो परिवर्तनों के बारे में आपका यही आपका सब में जो भी एग्जाम्पल दिया जाए इसमें आपको अब अप्लाई करना है। अगर अभिकारक जिससे कुछ पदार्थ नया बनाया जा रहा है जो बनना उत्पाद है, तो अगर अभिकारक से उत्पाद मिल रहा है और अभिकारक उत्पाद से पुनः अभिकारक आप प्राप्त कर सकते हो, उसी को क्या कहा जाता, भौतिक परिवर्तन कहा जाता है। तो ये पानी से गए यानी वाष्प या बर्फ़ बनाना और बर्फ़ से पुनः पानी प्राप्त करना, तो जल के साथ जो क्रिया होती है ये आपका भौतिक परिवर्तन के अंतर्गत आती है। किसमें आती, भौतिक परिवर्तन। दूसरा आपका एग्जाम्पल रोटी और आटा वाला दिए थे, अगर उस प्रोसेस का अगर कोई फॉलो होता है तो क्या कहा जाता, उसी को, उसी को ध्यान से समझिएगा, उसी को रासायनिक परिवर्तन के नाम से जाना जाता है, रासायनिक परिवर्तन के नाम से जाना जाता। अब यहाँ बहुत आ, आ, सिंपल एग्जाम्पल लिए गए, जैसे आपका रबर आपके पास है, यहाँ एग्जाम्पल रबर लिया गया, आपने रबर पे बल लगाया, वो आपका पिचक गई, दब गई, लेकिन जैसे बल हटाया वो अपने आकार में फिर से आ गई, तो ये भौतिक परिवर्तन होगा कि रासायनिक परिवर्तन? तो यहाँ पर ये भौतिक परिवर्तन होगा। तो यहाँ आपका ये रबर का वो आपका एग्जाम्पल दे करके बताएगा, रोटी का एग्जाम्पल दे करके बताया गया, तो ये आपका। और दूसरा आपका यहाँ परिवर्तन सबसे अच्छा और दिखाया गया, यानी जो परिवर्तन होता है, आपने बैल, आपने बैलगाड़ी जरूर देखा होगा। तो बैलगाड़ी का जो पहिया होता है, पहिए में क्या किया जाता है, वो लकड़ी का बनाया जाता। किसका ये पहिया बना होता है? ये लकड़ी का बना होता। तो ये जो लकड़ी में आपके रिम या आपके लगे होते हैं, तो रिम के चारों तरफ एक लोहे का क्या किया जाता, धातु इसमें कसा जाता, जड़ा जाता है। तो जो वलय होता है लकड़ी वाला, उसमें आपका आ, जो आ, लोहे का ये लास्ट में जड़ा जाता है, ये इसके आकार से क्या होता है, जो आपका लकड़ी का ये पहिया होता है उससे कम होता। फिर इसको गर्म किया जाता है, गर्म करने के बाद इस पर चढ़ा दिया गया लकड़ी के ढांचे पर जो वलय था, ये देखो यहाँ बना हुआ, और फिर उसको ठंडा कर लिया जाता। तो ये लकड़ी के पहिया जो होता है उसको कस के जकड़ लेता है, ऐसा जकड़ लेता है कि उसको अलग नहीं करता, कस लेता है। तो यहाँ पर आप देखिए, ये आपका भौतिक परिवर्तन होगा कि रासायनिक परिवर्तन होगा? भौतिक परिवर्तन होगा कि रासायनिक परिवर्तन होगा? तो यहाँ आपको ये इसका एग्जाम्पल है, ये परिवर्तन हम देखते हैं परिवर्तन होता है। दूसरा परिवर्तन आपने <coughs> इसी के साथ और देखा होगा, कहाँ गया यहाँ, शायद आपका, अच्छा ये ख़त्म है, चैप्टर भी ख़त्म है, अच्छा अच्छा हाँ, देखो ये मोमबत्ती जल रही है। मोमबत्ती जलने के बाद क्या होता है, ध्यान समझिएगा, मोमबत्ती का जलना और मोमबत्ती का पिघलना दोनों अलग चीज़ है। मोमबत्ती जलती है तो जलने पर क्या होता है, रासायनिक परिवर्तन का एक उदाहरण है, क्योंकि जल के इसमें आपका कुछ मात्रा में यानी यानी अशुद्धियाँ बचेंगी, बाकी वो जल करके समाप्त हो जाएगी। तो मोमबत्ती का ये जलना क्या है, जल रही है तो रासायनिक परिवर्तन हो रहा है। लेकिन जब मोमबत्ती पिघल रही है, पिघल होके, पिघल का मतलब वो आपका गर्म किया, जलाया नहीं, पिघल के वो फैल गई, तो ठंडी होकर के फिर से हम उससे मोमबत्ती बना सकते। तो मोमबत्ती का पिघलना ये भौतिक परिवर्तन है। क्या है? भौतिक परिवर्तन है। तो यहाँ से आपका एग्जाम्पल पूछा जाता है मोमबत्ती वाला। तो इसमें हुआ दो चीज़ें हुई, इसको कहा गया कि जो जिस अवस्था में कोई पदार्थ था उसमें आ, परिवर्तन आया, और परिवर्तन होने के बाद आपका फिर से अगर वो अपनी पूर्व की अवस्था में जा सकता, तो इसी को यहाँ NCERT में शब्द यूज किया गया, उत्क्रमित किया जा सकता है। अगर कोई पदार्थ अपनी शुरुआती अवस्था में फिर से उत्क्रमित हो सकता, पहुंच सकता है, उत्क्रमित हो सकता, तो भौतिक परिवर्तन होगा, भौतिक परिवर्तन होगा। <coughs> अगर ये उत्क्रमित नहीं हो सकता तो उसी को क्या कहा जाता, रासायनिक परिवर्तन के नाम से जाना जाता है, जाना जाता है। तो आपका ये आपके एग्जाम्पल आपको दिए। इसी के साथ अब आपके यहाँ ये टेबल बनी है तो टेबल में आप खुद इसमें अप्लाई कर सकते हो कौन आपका उत्क्रमित होगा, कौन उत्क्रमित नहीं होगा, कौन भौतिक परिवर्तन होगा और कौन भौतिक परिवर्तन नहीं होगा। नहीं होगा। तो इसमें आपका सारांश भी यही कहा कि कुछ परिवर्तनों को उत्क्रमित किया जा सकता है। उत्क्रमित का मतलब आप फिर से समझ लीजिए, उत्क्रमित का मतलब हुआ जैसे आपके पास यहाँ पानी था और पानी से आपने क्या बना दिया, बर्फ़ बना दिया ठोस। तो यानी पानी से बर्फ़ बनाई, बर्फ़ से फिर से पानी प्राप्त कर सकते हो। तो इसका मतलब क्या हुआ, पूर्व अवस्था में फिर से, तो इसी को कहा, कहा जाता ये उत्क्रमित हो सकता है। क्या हो सकता है, ये उत्क्रमित हो सकता। लेकिन कुछ ऐसे आपने दूसरा एग्जाम्पल हमने आपको लिया, जैसे आपके पास आटा था और आटे से आपने क्या बना दिया, आटे से आपने चपाती बना दिया। तो क्या आटे से चपाती बनाए तो चपाती को से फिर से आटा प्राप्त कर सकते हैं? आंसर है नहीं, तो इसको उत्क्रमित नहीं किया जा सकता। तो हमारे पास कुछ ऐसे परिवर्तन होते हैं आसपास जिसको उत्क्रमित कर सकते हो, कुछ को नहीं। पदार्थों को गर्म करके या किसी अन्य पदार्थ के साथ मिश्रित करके उसमें परिवर्तन किया जा सकता। गर्म करके या दो या दो से अधिक अशुद्धियाँ मिला करके भी हम पदार्थों में क्या कर सकते हैं, परिवर्तन कर सकते हैं। तो ये आपका हो गया। इसी के साथ ये चैप्टर आपका समाप्त होता है। अगला चैप्टर है पौधों को जानिए। तो अगले वीडियो में हम आपको कल फिर से मिलेंगे। तब तक के लिए आपको नमस्कार। और इसी के साथ आपको ये वीडियो अगर आ, पसंद आता है तो ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर कीजिए और जितने लोग देखते हैं कम से कम लाइक शेयर और ये सब ये सब्सक्राइब ज़रूर कर दिया करें और लोगों को शेयर कर दिया करें। दो मिनट हमारे लिए भी समय निकालिए, हम आपके लिए आ, समय निकालते हैं तो आपका भी आ, ये आपका फ़र्ज बनता है कि दो मिनट आप समय दीजिए, लोगों को शेयर कीजिए, तभी आपका मोटिवेशन मिल देगा और तभी ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा और वीडियो आपको हम डालेंगे और आपको फ़ायदा होगा। इसी के साथ आपका ये वीडियो समाप्त होता है। Thank you, thank you very.